नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Jaipur exotic birds info में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप और आपके बर्ड्स सभी हेल्दी और फिटफाट होंगे। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है Budgies में मेल और female का आइडेंटिफाई कैसे करें। तो दोस्तों जिन भाइयों ने अभी Budgies परचेस करने की सोच रहे हैं, जिन भाइयों के पास Budgies हैं और उनको दिक्कत आती है Budgies में मेल और female का पता करने में, तो दोस्तों उन भाइयों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी मिलने वाली है, जिससे आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि Budgies में हम मेल और female का कैसे पता कर सकते हैं। दोस्तों एडल्ट और पट्ठे दोनों में मैं आपको दोनों का तरीका बताऊंगा कि उसमें Budgies का हम पता कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना दोस्तों। दो मेरे channel पर नए हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा channel SUBSCRIBE भी कर लें। SUBSCRIBE कीजिए Jaipur Exotic Birds Info को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आप लोगों को सारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों अक्सर होता यह है कि जब हम बाज़ार से Budgies ख़रीद के लाते हैं या कहीं से सेटअप से Budgies लेके आते हैं, तो हमें जो फर्स्ट जिन्होंने फ़र्स्ट टाइम Budgies पाल रहे हैं या जिनके पास बहुत ही बर्ड्स की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, उनको आइडेंटिफाई करने में बहुत ज़्यादा समस्या आती है कि हम Budgies में कैसे पता करें दोस्तों कि Budgies में मेल कौन सा है, female कौन सी है। ख़ास तौर से दोस्तों जब Budgies पट्टे होते हैं जब तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। अक्सर करके जो शॉपकीपर होते हैं, पेट शॉप वाले होते हैं या जिन जो सेल करते हैं, वो आप लोगों को पेयर बता के दे देते हैं और जब बड़े होते हैं वो थोड़े से, तब जाके हमें पता चलता है ये तो मेल और मेल निकले या female और female निकली। तो दोस्तों हम ये कैसे पता कर सकते हैं कि ये मेल और female है, आइए मैं आपको इस वीडियो में पूरा जानकारी देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो कोई भी Budgies का हमें पता करना है तो सबसे पहले दोस्तों उसका एक महीने का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि दोस्तों उसके पूरी तरीके से फेदर्स आ जाने चाहिए, उसके पर पूरे आ जाने चाहिए और वो कम से कम एक महीने का होना चाहिए। दूसरी बात दोस्तों, अब हमें कैसे पता चलेगा कि Budgies पट्ठे हैं या बड़े हैं, तो दोस्तों आप उनकी आइज़ को देख के पता लगा सकते हैं कि Budgies की उम्र क्या है। अगर जो उनकी आइज़ में लाइनिंग दिख रही होगी, गोले में साइड में लाइनें होंगी तो वो बड़े हैं Budgies, और जो बिल्कुल ब्लैक आई दिख रही होगी आपको, साइड में कोई भी लाइन नहीं दिख रही होगी, तो वो दोस्तों पट्ठे होते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर जो बड़े Budgies आपके पास है तो बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है Budgies का पता लगाना। जो Budgies में जो मेल होता है दोस्तों, उसकी जो नोज़ देखेंगे, नोज़ के ऊपर का आप जिसे थूथन बोलते हैं वो देखेंगे, जहाँ पे नाक के छेद होते हैं वहाँ पे आप देखेंगे तो दोस्तों जो मेल होगा उसकी नाक ब्लू होगी पूरी तरीके से, जो नाक का उभार होगा वो पूरी तरीके से दोस्तों ब्लू होगा। जबकि आप फीमेल में देखेंगे तो फीमेल का जो नाक का उभार होगा वो वाइट और ब्राउन होगा, वाइट से लेके ब्राउन हो सकता है। तो दोस्तों बड़े Budgies में तो बहुत ही आसानी से आप लोग पता लगा सकते हैं। अब बात करते हैं हम पट्ठों की। दोस्तों पट्ठों में हम कैसे पता करें? दोस्तों सबसे पहले तो पट्ठे में हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है क्योंकि वो एक से ही दिखते हैं सारे, उनमें हम नहीं आ, पता लगा सकते कि मेल और फीमेल कौन सा है। दोस्तों इसका भी एक बहुत आसान तरीका है, अगर जो आप थोड़ा सा ध्यान दें तो आप इसका भी पता लगा सकते हैं कि Budgies में पट्टों में भी मेल और फीमेल का पता लगा सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा, Budgies को पकड़ के जो नाक के जो इनकी नाक होती है जहाँ पे थूथन होती है इनकी, आप इनके जहाँ पे नोज़ की आप इनके होल देखेंगे, नोज़ के होल होते हैं, आपको वहाँ पे एब्जॉर्ब करना है। अगर आप दोस्तों जब नाक के होल के पास में देखेंगे, अगर जो वाइट या ब्राउन दिखता है दोस्तों तो वो Budgies फीमेल निकलेगी। और यदि उसकी नोज़ की सुराख के पास में ब्लू या पिंक होता है तो दोस्तों वो मेल निकलेगा। दोस्तों एक बार फिर बता देता हूँ, अगर जो आप पट्ठों को पकड़ के उनकी नाक के होल के पास में चेक करेंगे कि नाक के होल के पास का जो कलर होगा वो फीमेल में तो वाइट या ब्राउन होगा और मेल में वो चीज़ ब्लू या पिंक होगी। दोस्तों इन दोनों चीज़ों को आप ध्यान रख के आप अपने बर्ड्स परचेस कर सकते हैं और आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारे Budgies में male female क्या है, ताकि आप एक कंफर्म पेड़ लगा सकें और आपको समय से उनकी ब्रीड मिल सके। तो दोस्तों आज का वीडियो, अगर जो आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।